नमस्कार दोस्तों, Educational Talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Indian Navy MR की परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और दोस्तों हर क्वेश्चन के लिए आपको 10 से 12 सेकंड का समय भी दिया जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में पहले पांच क्वेश्चनों के आंसर नहीं दिए जाएंगे, जो कि आपको अगली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों समय को न गवाते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, किसमें पौधों का भौतिक रूप और बाहरी संरचना का अध्ययन किया जाता है? अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी गुर्दों की संरचनात्मक और कार्यकारी इकाई है? अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एसिटिक एसिड का रासायनिक सूत्र क्या है? अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सोडियम टेट्राबोरेट डेकाहाइड्रेट का साधारण नाम क्या है? अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शैवाल पारिस्थितिक तंत्र के निम्नलिखित में से किस स्तर में आता है? तो दोस्तों इन पहले पांच क्वेश्चनों के आंसर आपको खुद देने थे, जो कि अगली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा नियम कहता है कि किसी जंक्शन में प्रवेश करने वाली कुल धारा उस जंक्शन को छोड़ने वाली कुल धारा के बराबर होती है? तो इसका सही आंसर होगा यह किरचॉफ का प्रथम नियम कहता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक ग्रह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण किसके साथ त्वरण कम हो जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से ग्रह की सतह से ऊंचाई में वृद्धि के साथ हो जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से सेरेब्रम सबसे बड़ा हिस्सा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मवेशी घास निगलने के उपरांत उसे कहां संग्रहित करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से प्रथम आमाशय में संग्रहित करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर के विभिन्न अंगों का ऑक्सीजन वाहक है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से लाल रक्त कोशिकाएं हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर के गुर्दे इनमें से कौन सा कार्य करते हैं?
तो इसका सही आंसर होगा मानव शरीर के गुर्दे निम्न में से उत्सर्जन का कार्य करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जब प्रकाश किसी किनारे या किसी दरार से गुजरता है तो किसकी वजह से वंकित हो जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से वह विवर्तन के कारण वंकित हो जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत की खोज तड़ित चालक द्विफोक्सी का आविष्कार किसने किया? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, my story किस प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी की जीवनी है? तो इसका सही आंसर होगा यह निम्न में से माइकल क्लार्क की है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिलेक्शन डे नामक किताब के लेखक लेखिका कौन है? तो इसका सही आंसर होगा इसके लेखक अरविंद अडिगा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मलाला यूसुफजाई और कैलाश सत्यार्थी को संयुक्त रूप से किस अवार्ड से नवाजा गया है? तो इसका सही आंसर होगा इनको शांति का नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रघुवीर चौधरी को किस भाषा के क्षेत्र में काम करने के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से उसको गुजराती भाषा क्षेत्र में काम करने के लिए मिला था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रघुवीर चौधरी को किस भाषा के क्षेत्र में काम करने के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो दोस्तों ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है, वही सेम आंसर इसका गुजराती के लिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, माई ट्रथ नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर होगा इस पुस्तक के लेखक इंदिरा गांधी हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नॉर्वे की राजधानी कहाँ है? तो इसका सही आंसर होगा नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक संगीत निर्देशक के रूप में अधिकतम फिल्मफेयर पुरस्कार किसने जीते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से ए आर रहमान ने जीते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संगीत वाद्य सुरबहार किस प्रकार का वाद्य है?
तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से वह तंतुवाद्य यंत्र है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पटना कहाँ की राजधानी है? तो इसका सही आंसर होगा पटना निम्न में से बिहार की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा? तो इसका सही आंसर होगा ये कथन निम्न में से बाल गंगाधर तिलक ने कहे थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपिता के नाम से मशहूर है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपिता के नाम से महात्मा गांधी मशहूर हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्र संघ की स्थापना कब की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्र संघ की स्थापना सन 1920 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कनिष्क किसका पृष्ठपोषक था? तो इसका सही आंसर होगा कनिष्क निम्न में से महायान बुद्धवाद का पृष्ठपोषक था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मुगल शासकों की दरबारी भाषा क्या थी? तो इसका सही आंसर होगा मुगल शासकों की दरबारी भाषा निम्न में से फारसी थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहां पर हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा यह निम्न में से अमृतसर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ओबरा किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर होगा ओबरा निम्न में से एक उष्मीय शक्ति केंद्र के कारण प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बारदोली सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका सही आंसर होगा इसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय उपद्रव का पिता किन्हें कहा जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में पहली बार मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा यह रिपोर्ट जारी करने वाला पहला राज्य मध्य प्रदेश है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से ढका हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से पश्चिमी घाट क्षेत्र ढका हुआ है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी तथा बाह्य अंतरिक्ष के बीच अंतिम रेखा क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा यह निम्न में से मैग्नेटोस्फेयर कहलाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य में यहूदियों को धार्मिक अल्पसंख्यक का दर्जा दिया है? तो इसका सही आंसर होगा यह दर्जा निम्न में से गुजरात राज्य में दिया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ब्राजीलिया में आयोजित सातवें विश्व जूनियर वुशु चैंपियन में भारतीय टीम ने कितने पदक जीते हैं? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से नौ पद जीते हैं। आगे दोस्तों कुछ मैथ के क्वेश्चन हैं, ये आपको कॉपी पेन लेके सोल्व करने पड़ेंगे। और दोस्तों समय की कमी होने के कारण मैं आपको इनका सीधा आंसर बताऊंगा, समय आपको उतना ही मिलेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर आसानी से मिलती रहे। और दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।